Hello friends, शुरू करते हैं Algebra का सेकेंड लेक्चर। लास्ट क्लास में हमने इसका थ्योरेटिकल पार्ट देखा था और साथ ही साथ हम लोगों ने देखा था यहाँ पे वैल्यू पुटिंग। बहुत ही अच्छी वीडियो है, उस वीडियो को जरूर देख लेना अगर आप नहीं देखे हो तो, क्योंकि वो बेस है और वहीं से हमारा Algebra का आगे का सफ़र चलेगा। तो चलिए देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन जो कि आपके स्क्रीन पर ये रहा, यहां दिया हुआ है क्या आपका, if P Q and R, P into Q into R is equal to one है, then find. ये आपको फाइंड करने के लिए बोला गया है। अब ये क्या करें, यहाँ पे कौन सा ऐसा तरीका अपना है, ट्रिक अपना है। देखो सीधा सा बात है, ये सबसे सिंपली होता है क्या, इसको आप क्या कर दो कि P, Q और R तीनों को P is equal to Q is equal to R is equal to कितना वन, वन मान लो, तो देखो one into one into one कितना हो जाएगा, वन होगा। वहीं आप यहां अप्लाई करके देखो जरा, ये क्या होगा, वन डिवाइडेड बाई ये वन, ये भी वन, और वन का पावर माइनस वन करेंगे तो भी वन, तो ये one plus one plus one. Similarly second वाले में भी वही होगा, one upon one plus one plus one, और थर्ड वाले में भी होगा वन प्लस वन प्लस वन, यानी कि one by three plus one by three plus one by three, overall मिला के आपका हो जाएगा वन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। देखो कितना आसानी से हुआ। तो ये इतना इजी होता है, इजली एकदम इसको हम लोग सॉल्व करके और आंसर ला सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब यहां पर क्या किया जाए, कौन सा ऐसा वैल्यू रखा जाए एक ही जगह कि वो b प्लस सी हो जाए। अगर आप वन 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 रखते हो तो सेटिस्फाई होगा, नहीं होगा, दिख रहा है ना। आप एक काम करो, टू रखोगे अगर, ए की वैल्यू टू रखते हो, बी की भी वैल्यू टू रखते हो और सी की भी टू रखते हो, तो क्या होगा, टू का स्क्वायर फोर और two plus two four, two का square four, two plus two four, two का स्क्वायर फोर, और यहां पर आपका ये है ए प्लस बी है ये, ठीक है।
या ए इंटू बी भी रहता तो भी चल जाता, टू इंटू टू हो जाता। अब आपको क्या मिला कि ए बी और सी तीनों की वैल्यू कितनी है, टू टू और टू आ गया। One upon one plus two कितना हो गया, थ्री, तो one by three plus one by three plus one by three यानी one. Again option number B सही जवाब, सिंपली हो गया एकदम। तो अब बस आपको यही करना होता है इस तरह के क्वेश्चंस में कि वैल्यू देखना होता है कि जो गिवन है उसमें वो सेटिस्फाई कर रहा हो। अगर वो सेटिस्फाई कर गया तो फिर जो फाइंड करना है वहां पर उसको पुट करो और आसानी से सॉल्व करके आगे बढ़ जाओ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर। सेम है क्या? हाँ बिल्कुल वैसा ही है, दिख रहा है ना। ये क्या है आपका a into A plus two, B into B plus two. अगर आप वन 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 रखते हो तो देखो जरा वन और वन प्लस टू और ये क्या हो जाएगा one plus one plus one, ये थ्री हुआ और ये भी थ्री, थ्री और थ्री इक्वल हो गया, मतलब सब जगह। तो इसका मतलब क्या हुआ आपका कि ए बी और सी तीनों की वैल्यू वन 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 रख लो और वन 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 रखोगे तो यहाँ अगेन आएगा one by three, one by three, one by three, यानी आ गया वन। ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा। सीधे सीधे आ गया कितना, वन। तो ये इतने आसानी से सॉल्व होते चले जाते हैं। अब देखिए यहां पर क्या दिया हुआ है, ये आपका है, ये ऐसे नहीं है, यही है x की पावर 47 प्लस वन अपॉन x की पावर 47 is equal to क्या है, टू। तो आपसे पूछा है x की पावर 48 माइनस वन अपॉन x की पावर 48, ये टू कब आएगा, जब ये भी वैल्यू वन आ जाए और ये भी वन आ जाए। यानी x की वैल्यू अगर मैं वन पुट कर दूं तो x one पे पावर कुछ भी वन और ये प्लस वन कितना हो गया टू। यहां पर वही काम होगा, ये वन और ये माइनस वन तो कितना आ गया जीरो, जीरो आ जाएगा ये बिल्कुल आसानी से ये आ गया शून्य यानी कि जीरो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है if x to the power thirteen plus one upon x to the power thirteen is equal to same वही चीज, तो ये वन प्लस वन आपका टू है तो यहाँ भी वन प्लस वन टू हो जाएगा, ऑप्शन ए सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, यही करना था ये। तो बिल्कुल आसानी से ऐसे क्वेश्चन सॉल्व होते चले जाते हैं। अब ये थोड़ा सा डिफरेंट सा लग रहा है, फिर भी ये डिफरेंट नहीं है। देखो इसी को एडजस्ट कर लेना है उस फॉर्म में। देखो जरा, अगर ये x plus one upon x minus three is equal to five, अगर मैं दोनों ही साइड, क्योंकि x minus three है, पूछा भी x minus three है तो इसको x minus three किया जा सकता है। तो अगर आप माइनस थ्री इधर करोगे तो उधर भी माइनस करना पड़ेगा, मतलब x minus three ये हो जाएगा plus one upon x minus three हो जाएगा is equal to five minus three हो जाएगा।
यानी x minus three plus one upon x minus three की वैल्यू आ गई टू। इसका मतलब इसकी भी वैल्यू टू है और इसकी भी वैल्यू टू है, वन है सॉरी, इसकी वैल्यू कितनी वन और इसकी भी वन, वन प्लस वन टू हो जाएगी, यानी x माइनस थ्री का ही वैल्यू आ गया वन। तो ये भी x माइनस थ्री तो वन और वो भी x माइनस थ्री तो वन, वन और वन टू हो गया। बस सीधा सा आसान सा ये यहाँ पर आ गया, सॉल्व हो गया कितना टू। तो यहाँ पे आप जरूरी नहीं है कि x की वैल्यू आप फोर करो फिर फोर में से माइनस करो, कोई जरूरत नहीं, वो तो डायरेक्ट ही यहाँ से आ जा रहा है। चलिए सिमिलरली अब ये बढ़ेंगे तो देखो जरा p माइनस फाइव करेंगे तो ये भी टू आ जाएगा, मतलब p माइनस फाइव यहाँ पर वन और p माइनस फाइव यहाँ पर भी वन, तो वन प्लस वन आ गया टू। ये इस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए हैं और ये इतना आसानी से होता है, मतलब देखो और टिक करो और आगे बढ़ जाओ, उससे ज्यादा कुछ यहाँ पर एफर्ट लगाने की जरूरत ही नहीं पड़ती है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट ये रहा, अब यहां पर कुछ तो लोचा है, क्या है ये a प्लस बी आपका फाइव है जबकि a square plus b square thirteen है। तो आपको ऐसा करना है कि थर्टीन से नीचे जो भी छोटे जो आपके क्या है परफेक्ट स्क्वायर हैं, वो कौन से दो परफेक्ट स्क्वायर हैं जिनका सम थर्टीन आता है। तो ये दिख रहा होगा आपको कितना, टू का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर कितना होता है, फोर प्लस नाइन थर्टीन, मतलब ये हो गया two plus three is equal to five और two square three square thirteen. इसका मतलब कि ए और बी की वैल्यू कितनी आ गई, टू और थ्री। अब आपसे क्या पूछा है, ए माइनस बी, ध्यान से यहां ए माइनस बी, ये जरूरी नहीं है कि ए की वैल्यू थ्री हो और बी की टू हो। अगर ये ऐसा होता है तो ए माइनस बी कितना होगा वन, लेकिन अगर ये ए की वैल्यू टू हुआ और बी की वैल्यू थ्री हुआ तो क्या हो जाएगा आपका कि ये ए माइनस बी यहां पर माइनस वन आ जाएगा। तो वन और माइनस वन दोनों ही इसका आंसर हो जाएगा, मतलब ये क्या हो जाएगा ए एंड सी बोथ दोनों ही हो जाएगा, ए वन भी हो सकता है या माइनस वन भी हो सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा। अब वही क्यूब देखना है तो इससे क्या है, किसी के क्यूब में से कुछ माइनस करना है तो 56 आया है। कौन सा ऐसा क्यूब है जो इससे जस्ट ऊपर होता है, तो फोर का क्यूब कितना होता है 64।
और माइनस कितना किया गया है 8, तो होगा क्या 2 का क्यूब, मतलब 8 आ जाएगा 56। तो इसका मतलब ए की वैल्यू यहां पर फिक्स हो गई कि 4 और ये 2, तभी ये 2 आया है। अब बोला a square plus b square, मतलब 4 स्क्वायर प्लस 2 स्क्वायर करना है, 16 plus 4 is equal to 20, 20। बिल्कुल सही जवाब आ जाएगा 20 यानी कि 20। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट, ये सब ऐसे ही आसानी से हो जाते हैं। ये सेम कितना है 5 का क्यूब, कितना कम है माइनस, ये कितना होता है 125 में से कितना है 8 कम है ना, यानी कि 5 का क्यूब माइनस 2 का क्यूब, और 5 माइनस 2 होता है 3, आ चुका है ए और बी, तो ए प्लस बी मतलब 5 प्लस 2 7, बी ऑप्शन, बी सही जवाब हो जाएगा। ठीक है, इधर आइडेंटिटी लगाने की कोई जरूरत नहीं है, बिना आइडेंटिटी का आप आसानी से इसको सॉल्व करके आगे बढ़ जाएंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब यहां पर 2 का क्यूब का सम दिया हुआ है, यानी कि एक तो 64 मुझे नजर आ रहा है और दूसरा 8 नजर आ रहा है, यानी 4 क्यूब प्लस 2 क्यूब और 4 प्लस 2 6 होता ही है, तो यानी कि 4 इंटू 2 8 सी, सी हो जाएगा इसका सही सही जवाब। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए, ये इसमें क्या करेंगे, क्यूब ही है और 224 है, उससे जस्ट पहले वाला क्यूब क्या ध्यान आता है तो 216, 216 जो कि 6 का क्यूब होता है, उससे कितना ज्यादा है तो 8 ज्यादा है, जो होता है कितना 2 का क्यूब, और यहां पर 6 प्लस 2 ऑलरेडी 8 है। देखो क्लू यहां से मिलता है, ये वाला आसान होता है, यहां से आप ढूंढोगे तो पेयरिंग करते रह जाओगे, बहुत टाइम लग जाएगा, वहां से आपको क्लू मिल जाएगा आसानी से। तो ये आया कितना आपका 6 इंटू 2 यानी कि 12 डी, डी ऑप्शन बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो यहां से इतना आसानी से ये सॉल्व हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहां पर दिया हुआ है एक्स प्लस वाई, ये अब यहां पर दिया हुआ है आपका कितना x cube plus y cube plus, plus नहीं है यहां थोड़ा सा आपका ठीक है, अब ये क्या करना चाहिए, क्या लग रहा है? यहाँ तो एक ही चीज है, डायरेक्ट फाइंड करने को बोल दिया है, क्या किया जा सकता है? देखो इसमें कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है मतलब करना पड़ेगा कुछ तो, पता है वैल्यू पुटिंग ही है। तो ये x और y में से किसी एक को सेवन मान लो और किसी एक को जीरो मान लो, चाहे x चाहे y, हो गया। तो सेवन प्लस जीरो सेवन आ गया। अब यहां पर अगर देखोगे तो y ये जीरो हो जाएगा, y ये जीरो हो जाएगा, मतलब सीधे सीधे आ जाएगा सेवन का cube three hundred forty three, B option. आप या तो फिर ऐसे करते कि x की वैल्यू जीरो और y की वैल्यू आप सेवन मान लेते तो भी वही आता, या x की वैल्यू सपोज थ्री और y की वैल्यू मान लेते कि फोर तो भी यही आता। क्योंकि होता क्या, देखो x का क्यूब थ्री का क्यूब होता है ट्वेंटी सेवन, y का क्यूब हो जाएगा sixty four plus three into two twelve, twelve into twenty one तो हो जाता टू फिफ्टी टू। इन सबको जोड़ दो तो सात चार ग्यारह, ग्यारह और तीन यही हो जाता है थ्री फोर्टी थ्री। तो इसमें थोड़ा ज्यादा कॉम्प्लिकेशन आया ना, क्योंकि दो दो वैल्यू मानना पड़ेगा, लेकिन इस केस में तो बड़ा आसान हो गया, एक को सेवन दूसरे को जीरो। बस ध्यान यही रखना है कि डिनोमिनेटर वाली अगर चीजें आ जाती है तो डिनोमिनेटर में जीरो नहीं होना चाहिए, जीरो जैसे ही होगा तो हमारा नॉट डिफाइन हो जाएगा और हमें नॉट डिफाइन से बचना है, ठीक है। चलो अब दिया हुआ है if x minus y is equal to दे दिया है वन, इसका मतलब किसी एक को मान लो x की वैल्यू अगर आप वन मान लेते हो तो y की वैल्यू जीरो। अब यहां पर क्या होगा, ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा, मतलब बचेगा सिर्फ आपका x क्यूब माइनस थ्री और अंदर भी माइनस टू। तो x की वैल्यू हमने वन माना था तो ये वन और प्लस थ्री इंटू टू हो जाएगा सिक्स, यानी कि सेवन। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा। अब यहाँ पे उल्टा अगर होता तो क्या करते हैं, x की वैल्यू कितना अगर जीरो मानते तो y की वैल्यू माइनस वन मानना पड़ता, कॉम्प्लिकेशन होता थोड़ा सा, और तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे वही चीज आ जाती, फिर बाद में सॉल्व करते तो वहीं आ जाता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब ये अगर एग्जाम में आता है तो देख के बड़ा डर सा लगता है, ऐसे क्वेश्चंस लगता है अरे बाप रे ये क्या आ गया, ये अब तो ए क्यूब बी क्यूब वाला फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, इतना कॉम्प्लिकेटेड हो गया, कुछ भी नहीं है, बहुत आसान है। पी की वैल्यू कितना मान लो, फोर, और क्यू मान लो कितना, जीरो, हो गया खत्म। ये जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर क्यू है। पी क्यूब यानी कि फोर का क्यूब और माइनस सिक्सटी फोर, फोर का क्यूब ही होता है सिक्सटी फोर, माइनस सिक्सटी फोर आ गया जीरो। ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल आसानी से हो गया। देखो ये बहुत ही मजेदार है और बहुत ही यूजफुल है। आप किसी भी बुक से जाके एक बार ट्राई करके देखना, ये जो क्वेश्चंस मैं बता रहा हूँ इस तरह के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे जो बिल्कुल आसानी से होते हुए नजर आएंगे आपको। तो आपको कोई आइडेंटिटी लगाने की यहाँ जरूरत नहीं है, जहां जरूरत पड़ेगी वो मैं बताऊंगा, पर ये क्वेश्चंस ऐसे ही हो जाते हैं, बिल्कुल आसानी से हो जाते हैं, तो आराम से करो। जहां पर आइडेंटिटी की जरूरत पड़ेगी वो तो आगे देखा जाएगा, लेकिन यहाँ अगर वैल्यू पुटिंग से हो पा रहा है तो बिल्कुल आसान है। हाँ ये रहता है कि इसको इसके बराबर प्रूफ करना है या वो टर्म ही दिया रहता है, जो आंसर है वही आपका ए क्यूब बी क्यूब या सी क्यूब के फॉर्म में अगर रहता है तो अलग बात है। अगर वैल्यू की बात किया जाएगा तो वो वैल्यू पुटिंग से हो जाता है, आसानी से हो जाता है वो। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं। अब यहां पर क्या रखा जाए, वो दिख गया ये तो x की वैल्यू कितनी, वन, तो one plus two by one, one ही हो जाएगा वन, तो यानी कि ये सॉल्व कर लो, यहाँ पर वन हो जाएगा, माइनस ये वन होगा, माइनस ये फोर होगा, प्लस ये फोर होगा, तो ये गया, ये भी गया, बचा शून्य, जीरो, जीरो आ जाएगा यहाँ पर एकदम आसानी से, और ये क्वेश्चन हो जाएगा सॉल्व। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहां पर दिया है a plus b plus one is equal to zero, यानी किसी एक को माइनस मानना पड़ेगा, तो ए की वैल्यू माइनस वन, बी की value zero, minus one plus zero plus one is equal to zero आ गया। Find a cube plus b cube. अब देखो बी कितना है, जीरो ही है, ये माइनस वन का क्यूब कर लो, प्लस ये जीरो आ गया, प्लस वन, और यहाँ पे बी माइनस जीरो, तो यानी कि minus one plus one zero, शून्य। A option, option number A बिल्कुल आसानी से ये हो जाएगा। ठीक है, चलो next, a square plus b square plus one upon a square, ये देखो फोर आया है ना, ये वन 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 हो जाएगा क्या, इसका मतलब ए बी दोनों की ही वैल्यू आप क्या मान लो, वन मान लो। अगर दोनों की वैल्यू वन मानोगे तो ये एकदम आसानी से होते हुए नजर आ रहा है, क्योंकि ये डिवाइड में भी है वन, तो यहाँ सॉल्व कर लो, वन का स्क्वायर प्लस वन का square is equal to one plus one बराबर टू, दो।
टू हो जाएगा, बिल्कुल सही सही जवाब। चलिए नेक्स्ट, यहां पर इफ एक्स, अब यहां पर कुछ कॉमन दिख रहा है क्या? देखो x plus y plus z, x plus y plus z, x plus y plus z है ना, और वही चीज में आप ट्वेंटी, थर्टी और फिफ्टी में कौन सा ऐसा पार्ट है जो कॉमन है सब जगह? टेन है ना। इसका मतलब साफ साफ पता चल जाता है हमारा कि x plus y plus z की वैल्यू टेन होगी, क्योंकि देखो अब अगर ये टेन होता है तो यानी कि x की वैल्यू हो जाएगी कितनी? टू, x की वैल्यू हो जाएगी कितनी आपकी? टू, टू हो जाएगा x, ठीक है। और y की वैल्यू देखो जरा, ये क्या था? टेन इंटू थ्री, तो यानी थ्री, और z की वैल्यू यहां पर है z, ये आपका, ये कितना हो गया आपका फिफ्टी यानी कि फाइव, और इन दो, इन सबको जोड़ोगे तो two plus three plus five ten आ ही गया, तो यानी x plus y plus z is equal to कितना हो गया आपका? टेन हो गया, दस। आपसे पूछा हुआ है two into x plus y plus z, यानी कितना हो जाएगा? टू इंटू टेन मतलब ट्वेंटी। ऑप्शन बी बिल्कुल आसानी से ये सॉल्व हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहां पर क्या करना है, कुछ आ रहा है नजर? हाँ क्यों नहीं, वन वन वन, तो यहाँ भी वन वन वन, सबको जोड़ दो, ये थ्री हो जाएगा और ये भी थ्री हो जाएगा, इक्वल हो गया। इसका मतलब कि सॉल्व करेंगे तो one plus one divided by one यानी टू हुआ। तो ये आपको दिख रहा होगा कि बड़ा आसानी से सॉल्व हो रहे हैं सब, और ऐसे ही सॉल्व होते हुए चले जाएंगे यहाँ पर बहुत आसानी से, बहुत इजीली। अब यहाँ के केस में क्या करना है आपको, तीन नंबर है जिनका सम ये है और स्क्वायर है उनका फोर्टीन है, तो उससे छोटा होता है नाइन, एक होता है फोर और एक होता है वन। इसका मतलब क्या हुआ कि थ्री का स्क्वायर, अ, मतलब हाँ यही तो हुआ। नंबर्स की बात करेंगे तो three plus two plus one दिख रहा है सिक्स, इनका स्क्वायर हुआ ये, और उनका क्यूब भी करेंगे तो वही आ जाएगा, ये आ जाएगा ना यहाँ से, x का क्यूब थ्री का क्यूब हो जाएगा twenty seven plus eight plus one, add करेंगे तो थर्टी सिक्स। मतलब हमारा क्लियर हो चुका है कि ए बी और सी की वैल्यू थ्री टू और वन है, मतलब three into two into one आपसे पूछा था जो हो गया सिक्स, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहां बिल्कुल आसान हो जाएगा। ठीक है, अब ये इसको क्या किया जाए? तो देखो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि एक इंटीजर फॉर्म में आया है, यानी कि यहाँ हम वैल्यू ऐसी पुट करेंगे जो नाइन को डिवाइड करता हो, या तो नाइन हो या फिर थ्री हो। तो थ्री पुट करके देखो जरा, तो ये three plus nine divided by three cancel out होके थ्री हो गया, कितना आया? थ्री प्लस थ्री सिक्स, यानी कि x की वैल्यू कितनी पुट करनी है? थ्री। X की वैल्यू थ्री पुट करनी है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? थ्री स्क्वायर प्लस टू यानी कि इलेवन। ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल आसानी से सही सही आ गया है। तो ये थे आपके कुछ क्वेश्चंस जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके Algebra के लिए, और इन क्वेश्चंस को आप सॉल्व करते रहो, देखते रहो, बहुत ही आपके काम आने वाले हैं। ठीक है, तो इसके बाद से अगले क्लास में हम लोग कुछ और Algebra के क्वेश्चंस देखेंगे। हमारे साथ बने रहिए और पढ़ते रहिए resonance का resoMEx Division, जो आपको mathematics के साथ साथ रीजनिंग, जीके, जीएस और इंग्लिश की पूरी क्लासेस फ्री में प्रोवाइड करा रही है। यहाँ पर mathematics का अर्थमेटिक पूरा फिनिश हो चुका है और मैं आपको अब एडवांस Maths पढ़ा रहा हूँ, जिसमें आप पढ़ेंगे Algebra, ट्रिग्नोमेट्री और ज्योमेट्री के साथ साथ मेंसुरेशन, जो कि आपके टीयर वन और टीयर टू दोनों में ही बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला है। चलिए मिलते हैं आपसे अगले क्लास में। Thank you so much.